मीन लग्न के लिए चौथे भाव में Rahu और दसवें भाव में Ketu तथा तीसरे भाव में Shani के कर्म संबंधी निहितार्थ क्या हैं? career की स्थिति क्या होगी? मीन लग्न के लिए चौथे भाव में Rahu और दसवें भाव में Ketu घर, career और भावनात्मक सुरक्षा से संबंधित एक मजबूत कर्म अक्ष बनाते हैं। चौथे भाव में Rahu पारिवारिक मामलों में अस्थिरता, निवास में बार बार परिवर्तन या पारंपरिक पारिवारिक संरचना से अलगाव की भावना लाता है। भावनात्मक संतुष्टि की तलाश करते समय व्यक्ति बेचैन या भ्रमित महसूस कर सकता है, अक्सर पारंपरिक सीमाओं से बाहर इसकी तलाश करता है। दसवें भाव में Ketu career में असंतोष या कड़ी मेहनत के बावजूद पहचान की कमी का संकेत देता है। आध्यात्मिक खोज या दूसरों की सेवा करने वाले career की ओर एक मजबूत झुकाव हो सकता है, लेकिन सांसारिक सफलता मायावी लग सकती है। तीसरे भाव में Shani के साथ व्यक्ति को संचार कौशल और साहस हासिल करने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ती है। Shani की यह स्थिति उन्हें अनुशासित बनाती है, लेकिन ये परिणामों में देरी कर सकती है, खासकर आत्म प्रयास और अल्पकालिक लक्ष्यों के क्षेत्रों में। समय के साथ ये संयोजन career में धैर्य और दृढ़ता सिखाता है, हालांकि प्रगति धीमी लग सकती है। कृपया अधिक जानकारी के लिए हमारे social media platform को सब्सक्राइब करें।